फाइनली Ranbir kapoor ने कबूला कि उन्होंने दीपिका के साथ चीटिंग की और कटरीना को पाने के लिए दीपिका के साथ मक्कारी की। Ranbir kapoor ने हाल ही में तू झूठी मैं मक्कार ये फिल्म की और फिल्म में ऐसी ही कहानी थी कि कैसे दूसरे पार्टनर के साथ जाने के लिए पहले पार्टनर से पीछा छुड़ाया जाता है। हाल ही में Ranbir kapoor अपनी बहन Kareena के शो में पहुंचे और इस शो में Kareena kapoor ने आखिर Ranbir kapoor से पूछ ही लिया कि क्या कभी तुमने किसी रिलेशनशिप में मक्कारी की है। इस पर Ranbir kapoor ने कहा कि हाँ, मैंने ये किया हुआ है, लेकिन धीरे-धीरे मुझे ये समझ आया कि रिलेशनशिप में जितने आप ऑनेस्ट रहोगे उतना ही आपका रिश्ता आपके पार्टनर के साथ अच्छा रहेगा। सच बोलने से रिलेशनशिप और ज्यादा गहरा होता है और ज्यादा अच्छा होता है। आपको बता दें कि दीपिका और Ranbir Bachna Hai Haseeno के बाद रिलेशनशिप में थे, लेकिन Ranbir kapoor ने तब कटरीना के लिए दीपिका को डिच किया था और दीपिका ने कहा था कि पहली बार जब मैंने उसकी चीटिंग पकड़ी थी तब मुझे लगा कि शायद मैं ही ज़्यादा गलत सोच रही हूँ और मैं ही नेगेटिव हूँ, लेकिन जब बार-बार इंसान वो हरकत करे तो समझ जाओ कि गलती आप में नहीं, गलती उसमें है, ये उसकी आदत है लोगों को चीट करना। दीपिका ने नाम नहीं लिया था, लेकिन सब जानते हैं कि Ranbir kapoor को लेकर ही ये बात दीपिका ने कही थी। Ranbir को दीपिका इतना चाहती थी कि उनके नाम का टैटू तक दीपिका ने अपने नेक पर बनवाया था। हालांकि breakup के बाद दीपिका ने इस टैटू को कवर करवाया था और इसे एक फ्लावर का रूप दिया था।